BRICS में पुतिन के सामने दहाड़े Modi, आतंकवाद पर किया जोरदार प्रहार। बाइडन और ट्रूडो को Modi का मुंहतोड़ जवाब, बोले आतंकवाद पर दोहरे मापदंड स्वीकार नहीं। Modi ने दुनिया को दिया शांति का संदेश, बोले युद्ध नहीं संवाद चाहता है भारत। दुनिया में बजा BRICS की सफलता का डंका, पश्चिमी देशों में मची खलबली। BRICS की सफलता ने पश्चिमी देशों में खलबली मचा दी है। आज प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कजान में BRICS समिट को संबोधित किया तो पुतिन जिनपिंग के सामने वो आतंकवाद के खिलाफ जमकर बरसे, शांति का संदेश भी दिया तो वहीं बाइडन और ट्रूडो को भी रूस से सीधा संदेश पहुंचा दिया कि भारत आतंकवाद पर दोहरे मापदंड स्वीकार नहीं करेगा। लेकिन BRICS में यह भी PM Modi ने गिना दिया कि किस तरीके से भारत के यूपीआई और जाहिर तौर पर भारत के रेलवे नेटवर्क को किस तरीके से दुनिया में पहुंचाने का काम भारत ने किया है। ये तमाम बातें इस संबोधन में PM Modi के जरिए कही गई। उन्होंने कहा कि हम युद्ध नहीं, डायलॉग और डिप्लोमेसी यानी कूटनीति का समर्थन करते हैं। तो BRICS शिखर सम्मेलन जिसमें शामिल हुए हैं PM Modi, और लगातार उनके संबोधन का इंतजार हो रहा था कि PM Modi क्या कुछ उस प्लेटफॉर्म से कहेंगे, और जाहिर तौर पर कई देशों के दिग्गज नेताओं के सामने PM Modi ने आतंकवाद पर जोरदार प्रहार किया। तो वहीं जिस तरीके से कनाडा और अमेरिका भारत को आंख दिखाने का काम कर रहा है, उन्हें भी सीधा संदेश पहुंचा दिया कि डबल स्टैंडर्ड्स आतंकवाद के खिलाफ भारत किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं करेगा। PM Modi का जिस तरीके से यह संबोधन रहा है, लगातार इसकी तारीफ हो रही है। तो वहीं पर जिस तरीके से BRICS जो समिट है उसमें जैसा कि मैंने आपको पहले भी जानकारी दी है कि उसमें ब्राजील है, उसमें भारत, रूस, चाइना और साथ ही साउथ अफ्रीका जो देश है वो दरअसल इस BRICS समिट का हिस्सा है। लेकिन उसमें लगातार जो है देशों की संख्या बढ़ रही है। अब सऊदी, ईरान जैसे देश भी इस BRICS समिट में शामिल हो चुके हैं और प्रधानमंत्री ने उनका स्वागत भी किया है। लेकिन इसी के साथ PM Modi ने जब संबोधन दिया तो उसके बाद रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने यह बताया कि किस तरीके से BRICS जो ये सम्मेलन है ये सफलता की नई इबारत लिख रहा है। उन्होंने कहा कि 30 से ज्यादा देशों ने BRICS में शामिल होने की इच्छा जाहिर की है। तो किस तरीके से ये जाहिर तौर पर पश्चिमी देश, खासतौर पर अमेरिका, कनाडा जैसे देशों के लिए किसी बड़े झटके से कम नहीं है कि जहां पर ये जो BRICS समिट है ये लगातार जो है सफलता कहीं ना कहीं इसे मिल रही है। भारत इसमें शामिल है, रूस इसमें शामिल है और 30 से ज्यादा देश अब BRICS में शामिल होने की इच्छा जो है वो जता रहे हैं। यानी आने वाले वक्त में ये BRICS समिट में देशों की संख्या में इजाफा देखने को मिल सकता है और सफलता किस तरीके से BRICS समिट को मिली है इसका जिक्र PM Modi ने अपने संबोधन में किया और ये साफ तौर पर कहा कि BRICS जो है वो विभाजनकारी नहीं है, वो जनहितकारी है। यानी PM Modi के एक एक लाइन में कहीं ना कहीं दुनिया को एक साफ और स्पष्ट संदेश था कि आप विभाजन की बात कर रहे हैं, आप युद्ध की बात करते हैं, लेकिन भारत जो है वो शांति की बात करता है, भारत जो है वो जनहितकारी है। ये तमाम बातें PM Modi की ओर से कही गई और यही जिक्र जो है BRICS को लेकर भी किया। उन्होंने कहा कि ये विभाजनकारी नहीं है, ये जनहितकारी है। वैश्विक संस्थाओं में सुधार के लिए आवाज उठानी होगी, हम सुरक्षित समृद्ध भविष्य के लिए सक्षम हैं, ये बात PM Modi ने कही। और इसी के साथ तमाम दुनिया के दिग्गज लीडर वहां पर मौजूद थे, उसमें सऊदी आ, आ, के भी आ, जो नेता थे वो वहां पर मौजूद थे, उसमें चीन के आ, जो शी जिनपिंग थे वो वहां पर मौजूद थे, आ, राष्ट्रपति पुतिन वहां पर थे और अन्य देशों के दिग्गज भी वहां पर पहुंचे थे। तो PM ने उनके सामने आतंकवाद के खिलाफ ये आवाज उठाई और कहा कि हमें आतंकवाद और टेरर फंडिंग से मजबूती से लड़ना होगा, हमें युवाओं को कट्टरपंथ की ओर जाने से रोकना होगा, भारत युद्ध नहीं संवाद और कूटनीति का समर्थन करता है। ये एक बहुत बड़ा संदेश है जो PM Modi ने इस प्लेटफॉर्म से दिया है, वो भी तब जब कनाडा लगातार भारत पर जो है निज्जर की हत्या का आरोप मढ़ रहा है, वो तब जब खुलकर कनाडा जो है वो खालिस्तानियों का समर्थन कर रहा है, जिसके खिलाफ भारत ने लगातार आवाज बुलंद की है। भारत की नीति रही है आतंक के खिलाफ नो टॉलरेंस की, और इस तरीके से अब एक बार फिर से PM Modi ने इस प्लेटफॉर्म से इस बात का जिक्र किया। हालांकि इस बैठक के लिए उन्होंने राष्ट्रपति पुतिन का आभार व्यक्त किया और कहा कि मुझे खुशी है कि हम पहली बार विस्तारित BRICS परिवार के रूप में मिल रहे हैं और BRICS परिवार से जुड़े सभी नए सदस्यों का भी स्वागत PM Modi ने किया। लेकिन इसी के साथ इस बैठक में तमाम उन मुद्दों का जिक्र PM Modi ने किया, फिर चाहे वो विश्व युद्धों की बात हो, जिस तरीके से रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध छिड़ा हुआ है, जिस तरीके से इजराइल और हमास वहां पर जो है आपस में भिड़ रहे हैं, तो इन युद्ध संघर्षों पर भी PM Modi ने जिक्र किया। आर्थिक अनिश्चितता, क्लाइमेट चेंज और आतंकवाद, तमाम चुनौतियां जो दुनिया के सामने हैं उनका जिक्र करते हुए PM Modi ने विश्व में नॉर्थ साउथ और पूर्व पश्चिम विभाजन की बात हो रही है, महंगाई पर रोकथाम, food security, energy security, health security और वाटर सिक्योरिटी सभी देशों के लिए प्राथमिकता के विषय हैं, ये बात PM Modi के जरिए कही गई है। और जैसा कि मैंने बताया कि भारत को लेकर भी उन्होंने कई बातें इस समिट में कही। उन्होंने कहा कि सभी BRICS देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण पर विशेष बल दिया जा रहा है। भारत में मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी को तेजी से बढ़ाने के लिए हमने गति शक्ति पोर्टल बनाया है। इस बात का जिक्र भी इस प्लेटफॉर्म पर PM Modi ने किया। इससे विकासों की एकीकृत योजना और जाहिर तौर पर उनमें कार्य करने में मदद मिलेगी, ये PM Modi ने कहा। हमें अपने अनुभव आप सभी के साथ साझा करने में खुशी हो रही है, ये PM Modi ने उस समिट में जिक्र किया और कहा कि हम BRICS देशों के बीच वित्तीय एकीकरण बढ़ाने की कोशिशों का स्वागत करते हैं। स्थानीय मुद्रा में व्यापार और आसान सीमा पार भुगतान से हमारा आर्थिक सहयोग मजबूत होगा। भारत ने दरअसल जिस तरीके से यूपीआई बनाया है उसका जिक्र भी PM Modi ने किया और कहा कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी यूपीआई भारत की एक बहुत बड़ी सफलता की कहानी है। और इस बात का जिक्र करना भी PM Modi नहीं भूले कि किस तरीके से यूपीआई को दरअसल यूएई के साथ भारत ने जो है वो तैयार किया है, जिस तरीके से लेन देन वहां पर हो रहा है। वहीं पर दरअसल इस तरीके का जिक्र PM Modi ने किया कि पिछले साल हमने शेख मोहम्मद के साथ मिलकर इसे यूएई में भी लॉन्च किया था और अन्य देशों का सहयोग हमें मिल रहा है, जिसके चलते हम यूपीआई को और देशों के साथ मिलकर लॉन्च करेंगे, ये PM Modi ने कहा। तो कुल मिलाकर जो प्रधानमंत्री Narendra Modi का संबोधन किए BRICS समिट में रहा, उन्होंने जिस तरीके से BRICS क्या है, किस लिए महत्वपूर्ण है और क्या जो तमाम देश हैं वो अपना सहयोग BRICS समिट में दे रहे हैं, भारत अपनी तरफ से क्या सहयोग जो है वो BRICS समिट में दे रहा है, क्या दुनिया के ये जो तमाम देश हैं ये मिलकर किस तरीके से वैश्विक विकास की बात कर रहे हैं, इन तमाम मुद्दों को लेकर PM Modi ने जो है इस समिट में बात की। लेकिन ये समिट जाहिर तौर पर उस वक्त हुई है जब कई देशों के बीच युद्ध छिड़ा हुआ है, जब कई देश जो हैं वो खासतौर पर पश्चिमी देशों की अगर बात की जाए तो वो अन्य देशों को टारगेट कर रहे हैं, खासतौर पर रूस टारगेट पर है, इजराइल टारगेट पर है, भारत को कहीं ना कहीं एक तरीके से अलग थलग करने की कोशिश कई देशों के जरिए की गई है। भारत पर मनगढ़ंत आरोप लगाए गए हैं कई देशों के जरिए। तो इन सब के बीच ये समिट हुई है और जो बातें PM Modi के जरिए कही गई हैं उनका असर अब वैश्विक स्तर पर क्या होगा, क्या अमेरिका की ओर से कोई प्रतिक्रिया देखने को मिलेगी, क्या इसके बाद कनाडा का रुख बदलेगा, क्या कुछ होगा, ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी, क्योंकि आज जो है ये समिट से PM Modi वापस आ जाएंगे और क्या कुछ इसके बाद जो है तस्वीर देखने को मिलेगी, ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी। फिलहाल आपकी जो PM Modi के जरिए समिट में तमाम बातों पर चर्चा की गई है, तमाम मुद्दों पर बात की गई है, उसको लेकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।